हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। जब भी आपका मीठा खाने का मन हो, सिर्फ 3 चीज़ों से और झटपट बनने वाला हम स्वादिष्ट और टेस्टी मिठाई बनाएंगे। यहाँ मैंने लिया है 6 ब्रेड। 6 ब्रेड को हम इस तरह रख कर चाकू से इसके साइड को कट कर लेंगे। हम इसके चारों तरफ से साइड को कट कर लेंगे या काट लेंगे। और ये देखिए, यहाँ मैंने ब्रेड के साइड को अच्छे से कट कर लिया है। और अब हम एक बर्तन लेंगे। बर्तन में ब्रेड को इस तरह तोड़कर डालेंगे। यहाँ मैंने ब्रेड को तोड़कर डाला है, आप इसकी जगह इसे ग्राइंड भी कर सकते हैं। और अब हम इसमें आधा कप दूध डालेंगे। यहाँ मैंने नॉर्मल रूम टेम्परेचर का दूध लिया है। दूध को मैंने पहले एक बार बॉईल कर लिया था और अब हम हाथ से, हल्के हाथों से इसे इस तरह तोड़ते हुए दूध में अच्छी तरह से मिला लेंगे। और दूध डालकर हल्के हाथों से चलाते हुए हम एक बार फिर से गूंद लेंगे या मिला लेंगे। और ये देखिए, यहाँ मैंने इसे हल्के हाथों से मिलाते हुए ब्रेड के लम्ब्स को अच्छे से हम इस तरह तोड़ते हुए इकट्ठा कर लेंगे। और ये देखिए, यहाँ मैंने ब्रेड को हल्के हाथों से मिलाते हुए अच्छी तरह गूंद लिया है। ब्रेड को गूंद करके हम इसे सेट होने के लिए रखेंगे। ब्रेड हमारा जब तक सेट हो रहा है, चलिए हम चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए यहाँ मैंने एक पैन लिया है। गैस ऑन करेंगे और पैन को गर्म होने देंगे। पैन गर्म हो गया है। हम इसमें 1 कप चीनी डालेंगे और इसमें 1 कप पानी डालेंगे। पानी डाल करके गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे हम चाशनी को अच्छे से चलाते हुए चीनी चाशनी में अच्छे से मिक्स हो जाएगा, जिससे चाशनी हमारा बिल्कुल ही परफेक्ट और जल्दी बनके तैयार हो जाएगा। और ये देखिए, चीनी हमारा मेल्ट हो गया है। हम इसमें फ्लेवर के लिए 2 इलायची डालेंगे। इलायची डाल करके हम इसे फिर से एक बार चलाते हुए मिला लेंगे। चाशनी का हमें तार नहीं बनाना है, हमें बस चाशनी को इतना पकाना है कि चाशनी बिल्कुल ही
चिपचिपी और गाढ़ी हो जाए। हमें चाशनी को इतना ही पकाना।
जिससे मिठाई हमारा चाशनी को अच्छी तरह से ऑब्जर्व या सोख सके। और ये देखिए, चाशनी हमारा अच्छे से पक गया है। हम इसे 1 मिनट के लिए और उबाल लेंगे। आप इस टाइम पे चाहे तो फूड कलर भी डाल सकते हैं। और ये देखिए, चाशनी हमारा बनके तैयार हो गया है। इस टाइम पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और चाशनी को ठंडा होने देंगे। और ये देखिए, ब्रेड हमारा अच्छी तरह से सेट हो गया है। हम ब्रेड के छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे और इसे इस तरह हाथ पे गोल घुमाते हुए इसे मिठाई या गुलाब जामुन का शेप देंगे।
और ये देखिए बॉल हमारा तैयार हो गया है। इसी तरीके से हम बाकी के भी छोटे-छोटे gulab jamun का बॉल बना लेंगे। इस मिठाई को बनाने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा, मात्र 10 मिनट में ये मिठाई बनके तैयार हो जाता है। और अब यहाँ मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया था और ये देखिए तेल हमारा अच्छे से गरम हो गया है। हम इसमें एक एक बॉल्स को डालेंगे। बॉल डाल करके गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पे हम इसे 1 मिनट के लिए अच्छे से फ्राई होने देंगे। और इस तरह कढ़ाई को पकड़ के हम सारे बॉल्स को एक बार हिला लेंगे,
जिससे गुलाब जामुन हमारे एक जगह चिपके ना। और अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई होने देंगे और बीच-बीच में हम इसे पलटते रहेंगे। और ये देखिए यहाँ मैं एक एक करके सारे गुलाब जामुन को पलट रही हूँ। गुलाब जामुन को हम मीडियम फ्लेम पे तब तक फ्राई होने देंगे जब तक इसमें से बबल्स आना कम या बंद ना हो जाए और इसका कलर भी अच्छा सा डार्क होने तक हम इसे मीडियम फ्लेम पे ही इस तरह पलटते हुए फ्राई होने देंगे। दोस्तों, आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें।
और ये देखिए गुलाब जामुन को फ्राई करते हुए 1 मिनट हो गए हैं। और ये देखिए गुलाब जामुन में डार्क कलर भी आ गया है, लेकिन हम इसे अभी और फ्राई करेंगे क्योंकि इसमें से बबल्स काफ़ी आ रहे हैं। इसका मतलब है कि गुलाब जामुन हमारे ऊपर से अच्छे से फ्राई हो गए हैं, लेकिन अभी अंदर से कच्चा है, इसलिए हम इसे मीडियम फ्लेम पे ही इसी तरीके से पलटते हुए गुलाब जामुन को हम अच्छे से सेक लेंगे या फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए गुलाब जामुन में बबल्स आने कम हो गए हैं, इसका मतलब है कि गुलाब जामुन हमारा अंदर तक सिक गया है। और अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने इसे एक एक करके गुलाब जामुन को प्लेट में निकाल लिया है।
और गरम गुलाब जामुन को चाशनी में डाल करके हम इसे एक बार अच्छे से चलाते हुए मिला लेंगे। और हमारा चाशनी भी हल्का सा गरम है, हम इसे इस तरीके से मिला करके मिनिमम 10 मिनट के लिए ढक कर सेट होने देंगे। और ये देखिए 10 मिनट हो गए हैं, चाशनी हमारा अच्छी तरह से गुलाब जामुन को सोख लिया है। और अब मैं इसे पास से दिखाती हूँ। और ये देखिए गुलाब जामुन हमारा इंस्टेंट बनके तैयार हो गया है। इस तरीके से आप घर पे बनाएं, बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा।
और मैं आप सभी से मिलूंगी अगले नए रेसिपी में।